नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। अमेरिका में रह रहे सिख फॉर जस्टिस एसएफजे के आतंकी गुरपतवंत सिंह पन्नू ने एअर इंडिया में बम विस्फोट की धमकी दी है। आतंकी पन्नू ने वीडियो जारी करके इससे उन्नीस सौ चौरासी के सिख दंगों का बदला लेने की बात कही। उसने लोगों को एअर इंडिया में सफर न करने की सलाह दी। पन्नू ने कहा, नवंबर में उन्नीस सौ चौरासी में हुए सिख दंगे की चालीसवीं बरसी है। उन्नीस सौ चौरासी में तेरह हजार से अधिक सिख महिलाओं और बच्चों को मार दिया गया। आज भी दिल्ली में विधवा कॉलोनी है। ये पूरी घटना भारतीय हुकूमत के द्वारा की गई थी। विदेश में यात्रा करने वाले लोग एक से लेकर उन्नीस नवंबर तक एअर इंडिया का बायकॉट करें। पायलट्स को धमकाया कि बोर्ड पर संदिग्ध बम हो सकता है। पन्नू की हत्या की साजिश रचने के आरोप में हरियाणा के रहने वाले विकास यादव को अमेरिकी जांच एजेंसी एफबीआई ने मोस्ट वांटेड करार दिया है। एफबीआई ने विकास को भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ का अधिकारी बताया। इससे पहले चार नवंबर दो हज़ार तेईस को भी पन्नू ने वीडियो जारी कर एअर इंडिया के विमानों को उड़ाने की धमकी दी थी। पन्नू ने एक मिनट का वीडियो जारी किया था। कहा था उन्नीस नवंबर को एअर इंडिया की फ्लाइट में यात्रा ना करें, अगर आप ऐसा करते हैं तो आपकी जान को खतरा हो सकता है। विमानों को उड़ने की अनुमति नहीं दी जाएगी। इसके बाद उन्नीस नवंबर को दिल्ली में इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को बंद करने की धमकी दी। उसने कहा कि उन्नीस नवंबर को वही दिन है जब क्रिकेट वर्ल्ड कप का फाइनल होना था। इसके बाद पिछले साल एनआईए ने पन्नू के खिलाफ आईपीसी की धारा बारह सौ आठ, एक सौ तिरपन ए और पाँच सौ छह तथा गैरकानूनी गतिविधियां अधिनियम उन्नीस सौ सड़सठ की धारा दस, तेरह, सोलह, सत्रह, अठारह, एक सौ अट्ठासी और बीस के तहत मामला दर्ज किया था। भारत सरकार के गृह मंत्रालय ने दस जुलाई दो हज़ार उन्नीस को एसएफजे को उसकी गतिविधियों के लिए यूएपीए के तहत एक गैर कानूनी संगठन के रूप में प्रतिबंधित कर दिया। एक जुलाई दो हज़ार बीस को पन्नू को भारत सरकार द्वारा व्यक्तिगत आतंकवादियों की सूची में शामिल किया गया। एनआईए ने सितंबर दो हज़ार उन्नीस में पन्नू के खिलाफ पहला मामला दर्ज किया था। उनतीस नवंबर दो हज़ार बाईस को उसे पीओ घोषित किया गया। दो हज़ार तेईस में एनआईए ने अमृतसर और चंडीगढ़ में पन्नू के घर और जमीन को जब्त कर लिया। तीन फरवरी दो हज़ार इक्कीस को एनआईए की विशेष अदालत द्वारा पन्नू के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी किए गए।
इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।